सबसे पहले एक कटोरी पानी ले लेंगे और उसके अंदर एक चम्मच चीनी डाल कर अच्छी तरह से उसे मिला लेंगे चीनी मिला लेने के बाद हम इसके अंदर एक चम्मच लगभव इस्ट डाल कर एक घंटे के लिए एक्टिवेट होने के लिए रख देंगे अब हम एक पैन ले लेंगे और उसके अंदर एक कटोरी पानी डाल कर सूखी लाल मिर्च पांस से दस मिनट के लिए उबाल लेंगे मिर्च उबल जाने के बाद हमारी चटनी के लिए तैयार है अब हम इने एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे अब हम उबली लाल मिर्च मिक्सी के जार के अंदर डाल देंगे अब हम इसके अंदर थोड़ा चाट मसाला तोड़ा कटा हरा धनिया थोड़ा नीबुकराज थोड़ा सा ही जीरा थोड़ा ओलिवेर और स्वादनुसार नमक डाल लेंगे और इसे ग्रैंडर में अच्छी तरह से पीस लेंगे चटनी पीसने के बाद कुछ हमारी इस तरीके की हो गई है अब हम चटनी के अंदर थोड़ी मियोनीज डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और अब हमारी पीजा सोज तैयार है अब हम एक पैन के अंदर लगवग एक चम्मच देशी गी डाल लेंगे अब हम इसके अंदर आदी चम्मच गरम मसाला आदी चम्मच मेर्च और आदी चम्मच हल्दी और सुआद अनुसार नमक डाल का अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसके अंदर कटेवे पनीर के पीज डाल लेंगे और अच्छी तरह से इनने सोटे कर लेंगे अब आप देख सकते हैं पनीर सोटे करने के बाद इस तरीके के हो गए हैं अब हम दो कटोरी मैदा ले लेंगे और इसके अंदर एक चम्मच नमक डाल लेंगे अब आप देख सकते हो एक घंटे के बाद हमारा इस्ट एक्टिवेट हो चुका है अब हम इस इस्ट से आटे का मौयन तयार कर लेंगे अब आप देख सकते हैं हमारा मुएन तयार है अब हम इसे गुन गुने दूज से अच्छी तरह से माण लेंगे अब हमारा आठा कुट कर तयार हो चुका है अब हम इसे एक सरफेस के उपर रख देंगे अब हम इस आठे को 5 से 10 मिनट के लिए कुछ इस तरीके से गुटते रहेंगे अब हम एक बाउल के अंदर देशीगी लगा लेंगे अब आप देख सकते हो हमारा डो बन कर तयार है हम इसे कुछ इस तरीके से रोल करकर बाउल के अंदर 5-10 मिनट के लिए रख देंगे अब आप देख सकते हो 5-10 मिनट के बाद हमारा डो कुछ इस तरीके से फूल कर अच्छा हो गया है अब हम डो को कुछ इस तरीके से रोटी का सेप दे देंगे अब आप देख सकते हो हमारा डो बिलकर तयार हो चुका है हम इसकी कुछ इस तरीके से कटिंग कर लेंगे अब आप देख सकते हो हमने इस डो को कुछ चैपीज में काट लिया है अब हम पलेट के उपर रख कर कुछ इस तरीके से पीजा सोस लगा देंगे पीजा सोस लगाने के बाद हम तलेवे पनीर के पीज भी इसके उपर रख लेंगे अब हम इसके उपर थोड़ी कटी वेजिस रख लेंगे आप कोई भी सबजी का इस्तमाल कर सकते हो अब हम इसके अंदर थोड़ी ओरेगेनो थोड़ी चिली फ्लेक्स थोड़ा मैगी मसाला डाल देंगे अब हम इसके उपर थोड़ा चीज कस देंगे और हम इस तरीके से इसे फोल्ड कर देंगे और इसकी एक पोटली बन जाएगी अब हम एक अवन की पलेट पर अच्छी तरह से घी की ग्रेसिंग कर लेंगे और इसके उपर पनीर जिंगी रख देंगे अब हम इसे 220 सेटिंग पर 10 मिनट के लिए रख देंगे अब आप देख सकते हो हमने डो को पीजा की सेप में बेल लिया है अब हम इसके उपर पीजा सोस लगा लेंगे पीजा सोस लगाने के बाद हम इसके उपर टमाटो सोस भी लगा लेंगे अब हम इसके उपर थोड़े पनीर के पीस भी रख देंगे पनीर के पीस के बाद हम इसके उपर थोड़ी वेजिस भी डाल देंगे अब हम इसके उपर थोड़ा चिली फिलैक्स और औरिगेनो भी डाल देंगे और इसके उपर थोड़ा चीज भी कस देंगे अब आप देख सकते हो हमारा बेख होने के लिए पीजा तयार है अब आप देख सकते हो पीजा और पारसल बन कर तयार हो चुके हैं अगर आपको इसी तरह की टेस्टी रेस्पी की वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन करें और अपने दोस्तों और रिलेटिव में शेयर करें थेंक यू